दोस्तों, आज की इस Video Me हम बात करेंगे कि आपने भी पोस्ट ऑफिस की पीएलआई पॉलिसी में इन्वेस्ट कर रखा है तो आप किस तरह से जो है घर बैठे ही अपने मोबाइल के द्वारा पॉलिसी का number, installment premium, policy opening date, policy maturity date और जो है पीएलआई की कस्टमर आईडी जो है किस तरह से चेक कर सकते हो। तो इस Video में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा इसके बारे में। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपकी जो पीएलआई की पॉलिसी है उसका आपको यूजर आईडी और पासवर्ड जो है जनरेट करना होगा, तभी आप जो है यह सब कुछ जान सकते हो। तो मैंने ऑलरेडी जो मेरी पीएलआई की पॉलिसी है उसका यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट कर रखा है, तो मैं जो है अभी आपको बताऊंगा। अगर आपने नहीं कर रखा है तो मैं जो है लिंक दे दूंगा, उसको देख के आप इजीली कर सकते हो। सबसे पहले पीएलआई सर्च करना, जैसे पीएलआई सर्च करोगे इस तरह का जो है पीएलआई की वेबसाइट आपके सामने खुल के शो हो जाएगी। कस्टमर लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करते इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें आपको जो आपने कस्टमर आईडी और पासवर्ड जो सेट कर रखा है वो डाल के और जो कैप्चा दिया है आपको कैप्चा डाल के लॉगिन कर देना है। अभी ये तो हो गया प्रोसीजर। अभी जनरेट कस्टमर आईडी, अगर आप न्यू कस्टमर हो, पहली बार हो, तो जनरेट कस्टमर आईडी का जहां मैंने राउंड सर्किल किया है उसके ऊपर क्लिक करके आप इसकी जो कस्टमर आईडी जनरेट कर सकते हो। पासवर्ड भूल गए हो तो फॉरगेट पासवर्ड का भी ऑप्शन दिया हुआ है, वहां से आप जो है उसके ऊपर क्लिक करके पासवर्ड को भी फॉरगेट जो है कर सकते हो। और इसी में तीसरा जो ऑप्शन दिया हुआ है फॉरगेट कस्टमर आईडी, अगर किसी कारणवश आप इसकी कस्टमर आईडी भूल गए हो तो वो भी कर सकते हो। यहाँ से अभी मैं इसमें जो कस्टमर आईडी है मेरी वो पासवर्ड ये डाल के जो कैप्चा दिया कैप्चा डाल के इसमें लॉगिन हो जाता हूँ। जैसे ही मैं इसमें लॉगिन हो जाता हूँ देख सकते हो इस तरह की जो है नेक्स्ट पेज खुल के शो हो जाएगा। इसमें home, my profile, my policies, payment, service request, purchase a policy, tools and utilities, miscellaneous, कई ऑप्शन आ गए। अभी हमारे को जो है चेक करने के लिए इसमें जो माई पॉलिसी का ऑप्शन दिया हुआ है, जहाँ पर मैंने राउंड सर्किल किया है, माई पॉलिसी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं माई पॉलिसी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही जो है इस तरह से जो है मेरा शो कर देगा। सबसे पहले नाम शो कर देगा, यानी पॉलिसी होल्डर का नाम शो कर देगा। इसके बाद में पॉलिसी नंबर, प्रोडक्ट नाम, प्रोडक्ट टाइप और पॉलिसी एक्टिव है कि इनएक्टिव है, ये सब कुछ आपको जो है शो कर देगा। तो इस तरह का पेज आपके सामने जो है खुल के शो हो जाएगा। इसमें आपको जो है सब कुछ शो कर दिया। अभी मेरे को जो है पॉलिसी के रिगार्डिंग जो डिटेल जानने के लिए जो पॉलिसी नंबर है, पॉलिसी नंबर के ऊपर मेरे को क्लिक करना है। तो जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया है, यहाँ पर पॉलिसी नंबर के ऊपर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि पूरी की पूरी जो है डिटेल जो है मेरे सामने खुल के इस तरह से शो हो गई है। इसमें मेरा पॉलिसी नंबर हो गया, इसके बाद में पॉलिसी एक्टिव है कि इनएक्टिव है, Sum Assured कितना है, इसमें Installment कितना है, Installment जीएसटी के साथ में कितना है, पॉलिसी की Maturity Date क्या है, Opening Date क्या है, नॉमिनी डिटेल क्या है, यानी यहाँ पर जो है आप सब कुछ आसानी से इस पेज में जो है देख सकते हो। बस इसकी शर्त यही है कि सबसे पहले इसके लिए आपको PLI की यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना है, यूज़र आईडी और पासवर्ड डालना है और घर बैठे ही मोबाइल के द्वारा अपनी की जो पॉलिसी है, पॉलिसी का सब कुछ जो है डिटेल आप जो है चेक कर सकते हो। फिर भी आपको PLI पॉलिसी के रिगार्डिंग किसी भी प्रकार की कोई क्यूरी हो, कुछ नहीं समझ में आ रहा हो तो Comment Box में ज़रूर लिखना, मेरे से जितना हो सकेगा मैं पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो देखने के लिए सभी का धन्यवाद। Thank you.